Welcome friend to Asar Education. Basically आज इस वीडियो में मैं जो टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने वाला हूँ बेहद ही इम्पोर्टेंट है, because कहा जाता है कि गोंड जो है एक जाति भी है और एक जनजाति भी। कुछ लोग इसे जाति मानते हैं, कुछ लोग इन्हें जनजाति मानते हैं। गोंड समाज को लेकर सुप्रीम कोर्ट तक गया, गए थे कुछ लोग, जो कि कुछ लोग जाति भी मानते थे इन्हें, जाति अर्थात हिंदू सनातन धर्म में, और कुछ लोग इन्हें जनजाति के तौर पे। तो कुछ ऐसा फैसला आया था जो एक डिस्कशन करने वाली है बात। लेकिन आज हम यहाँ पे गवर्नमेंट की वेबसाइट जो बिहार पोर्टल है उसको खोल चुका हूँ और यहाँ से मैं देखने का कोशिश करता हूँ कि बेसिकली gond caste की क्या कैटेगरी है, गोंड किस कैटेगरी के अंदर आते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे दो ऑप्शन हमको मिल जाता है जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग है, तो इसमें तो नहीं होगा। हमें बेसिकली देखना है कि गोंड को जातीय सूची के अंतर्गत अनुसूची दो में शायद हो सकता है, या तो अनुसूची, अनुसूचित जाति में हो सकता है, या फिर तो अनुसूचित जनजाति में ही होना चाहिए। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे अनुसूचित जाति टू पहले देखा। यहाँ पे देखते हैं कि कोई नाम यहाँ पे शायद गोंड हमें मिल जाए, लेकिन दोस्तों यहाँ पे हमें गोंड कहीं पे दिखा नहीं है। ठीक है, तो टाइम नहीं पास करते हैं। बेसिकली अभी हम चलते हैं दूसरे का क्या सूची पे। यहाँ पे अनुसूचित जाति वाला जो कैटेगरी है इसके अंदर यहाँ पे हम देखते हैं कि बेसिकली गोंड इसके अंदर है या नहीं है। तो देखिए दोस्तों कि बंतार, बौरी, भोक्ता, भुइयाँ ये सब है, रामदासी, चमार, चौपार, धोबी, रजक समाज है, डोम है, दुसाद है, घासी है, हलखोर है, तरह तरह की जातियाँ हैं, लेकिन हमें इन्हें इसमें भी गोंड नहीं मिला। तो अब हम चलते हैं दोस्तों यहाँ पे अनुसूचित जनजाति वाले कैटेगरी के अंदर, और जब मैं यहाँ से सर्च करता हूँ तो बेसिकली असुर, बेंगा, यहाँ पे बिंजियार, बिरहोर, चेरो और गोंड। यहाँ पे देखिए ये जो गोंड है ना दोस्तों, ये अनुसूचित जनजाति वाले में आता, आता है। बेसिकली जो इनकी जो कास्ट है वो गोंड ट्राइब्स है, अर्थात यह तो सिद्ध हो गया कि अनुसूचित जनजाति gond caste हो गए और gond caste या जाति क्या है या अनुसूचित जाति। यहाँ पे इसके अनुसूचित अन, जाति अनुक्रमण संख्या जो है सीरियल नंबर वो ट्वेल्व है। अर्थात यह प्रूव हो जाता है कि गोंड जो ट्राइब्स हैं वो भारत में बहुत सारे उड़ीसा में भी पाए जाते हैं, बिहार में भी पाए जाते हैं, और इसलिए बिहार गवर्नमेंट के वेबसाइट पे भी दिया गया है। और आप उसको शायद ये गोंड समाज जो हैं उनके नेशनल लेवल पे भी, अर्थात जो सेंट्रल लिस्ट है उसके अंदर भी इन्हें एस सी एस टी के अंदर ही रखा गया है। I hope so कि गोंड किस कैटेगरी में आती है वो आपको पता चल चुका होगा। तो हमारे वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ एक छोटा प्यारा सा शेयर कीजिएगा, और मिलते हैं आगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।